नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप PC के कोई folder को आप कैसी लॉक कर सकते हैं जी हां सबसे पहले मैं एक बाद बता देना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं काय कि मैं इस पे धेरो वीडियो अपलोड करता हूं मॉबाइल केम्पूटर आधी-आधी के बाड़े में आपसे निवेदन है कि आप पिलिज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें अब देखिए सबसे पहले एक सफ्ट्वेर आता है विन रार आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं जो कि मतलब फ्री में उपलब देशाप्ट्वेर सबसे पहले आप जो है जिस फाइल को आप पासवर्ट प्रोटक्ट करना चाहते हैं उस फाइल को आप सेलक्ट किजिए मैं यहां पर फॉल्डर बना रहा हूं और उस फॉल्डर में कुछ फाइल रखना चाहता हूं जिससे कि मैंने यह देखिए मैंने इसमें यह फाइल कॉपी कर रहा हूं यह कॉपी हो गई है अब देखिए इस फाइल को मुझे पासवर्ट प्रोटक्ट करना है सबसे पहले आप एड़ टू एचीव एड़ टू एचीव में क्लिक करना है और इसे यह हो गया अब इसमें एक एड़ांस सेटिंग में जाना है सेटिंग का इसमें कमाल है और कुछ नहीं है एड़ांस सेटिंग में जाना है एड़ांस सेटिंग में जाना है और यहां देखिए सेट पासव डाल सकते हैं हमने ABC डाला ABC अब इसको OK कर देना अब फिर इसको OK कर देना अब देखिए एक फॉर्डर हो गया क्लिट हो गया एक फॉर्डर अब चाहिए तो आप इसे डिलिट भी कर सकते हैं कोई बात नहीं है मैंको कि बात अब बात अब जो कोई Зट को आप इन पेड़ेगा कि मैं नहीं आ पंड दिक किया आ विसमें आपको फाल कर दी विल्ग इसमें अब इसमें आपट दीएजिए और है अब जो आप इसमें पास्वहर गयें और डाल दीजीए और है अपन इसे हमने यह सिखा कि हम किसी पीसी के पीसी के फॉल्डर को आप कैसे लोग कर सकते है यह हो गया अगर आपको यह आपको मेरा वीडियो चाल लगे तो आप सेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू धन्यवाद आपको